हेलो दोस्तों, आज हम नदियों के ऋग्वैदिक नाम एवं आधुनिक नाम के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं। इसमें सबसे पहले आता है सिंधु नदी। सिंधु नदी का आधुनिक नाम इंडस नदी है। इस नदी के किनारे मोहनजोदड़ो था और इस नदी का उद्गम कैलाश के मानसरोवर से हुआ है, मानसरोवर झील से हुआ है। सिंधु नदी की पांच सहायक नदी है, झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास और सतलज। चिनाब नदी है जो सिंधु की सबसे बड़ी सहायक नदी है। अगला आता है झेलम नदी। झेलम नदी को विस्ताता नदी के नाम से भी जानते हैं। झेलम नदी के किनारे श्रीनगर बसा हुआ है। अगला चिनाब नदी। चिनाब नदी का ऋग्वैदिक नाम अस्किनी है। चिनाब नदी का उद्गम हिमाचल प्रदेश में बारालाचा दर्रे के पास से हुआ है। चिनाब नदी इसे चंद्रभागा के नाम से भी जाना जाता है। चिनाब नदी पर सलाल बांध पनबिजली परियोजना है और Dulhasti hydro electric power plant भी है। अगला है रावी नदी। रावी नदी को पुरुषिनी के नाम से भी जाना जाता है। इस नदी के किनारे हड़प्पा बसा हुआ था। इस नदी का उद्गम स्थान रोहतांग दर्रे से हुआ है और यह हिमाचल प्रदेश में है। ब्यास नदी। ब्यास नदी जिसे बिपाशा के नाम से भी जाना जाता है, इसका उद्गम स्थान रोहतांग दर्रे के पास से हुआ है और ब्यास नदी सिंधु नदी का ब्यास नदी सिंधु डॉल्फिन का घर कहा जाता है। सतलज नदी। सतलज नदी के किनारे रोपड़ है और सतलज नदी का उद्गम स्थान तिब्बत के मानसरोवर झील है। सतलज नदी पर एक बांध है जिसका नाम है भाखड़ा बांध और इस पर एक और बांध है नथप्पा झाकड़ी बांध। अगला आता है गोमती। गोमती का ऋग्वैदिक नाम गुमाल है। गोमती नदी के किनारे लखनऊ शहर बसा हुआ है।